बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बहुत ज़्यादा मज़ेदार नाश्ता बना के तैयार करने वाले हैं। आप इसे नाश्ते में बना सकते हैं, आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता है। और हम इसे दो चीज़ों से बनाएंगे, रवा और आलू से इसे बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा मज़ेदार नाश्ता बनता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। मेरे चैनल पर नई हैं, सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं, एक लाइक ज़रूर करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाना है। हमने यहाँ पर दो आलू लिए हैं, आलू को हमने छील कर पानी में रख दिया है। अगर ये बाहर रखेंगे तो आलू काले हो जाते हैं, इसलिए इसे हमें पानी में रखना है। और थोड़ा सा पानी ले लेंगे एक बाउल में और उसमें हम ये खीस लेंगे, इसे ग्रेट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से आप कोई भी ग्रेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। यहाँ पर ये सारा ग्रेट कर लिया है हमने। अब इसे मैं दो पानी से धोकर ले लेती हूँ। पानी फेंक देना है और ये इस तरह से निचोड़ कर ले लेना है। एक कप सूजी इस्तेमाल करी हूँ मैं, ये रवा इसमें शामिल कर लेना है। हाफ कप दही इस्तेमाल कर रही हूँ मैं यहाँ पर, अगर दही खट्टा हो तो हाफ कप इस्तेमाल करें। एक प्याज को चॉप करके इसमें शामिल कर लिया है। एक टमाटर लिया है, इसे भी चॉप कर लिया है। हरा धनिया लिया है, इसे भी चॉप कर लिया। और एक हरी मिर्ची ली है, इसे भी बारीक चॉप करके इसमें शामिल कर लेना है। हाफ टेबल स्पून नमक शामिल करेंगे। वन टेबल स्पून ज़ीरा इसमें शामिल करना है। ज़ीरे से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। अब इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और आधा कप पानी इसमें शामिल कर लेंगे। तो पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसे मिक्स कर लीजिए। वन टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च इसमें मैंने शामिल कर ली है। आप चाहे तो चिली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैंने यहाँ पर पूरा आधा कप पानी इसमें शामिल करके इसे अच्छे से मिक्स करके अब इसे हमें दस मिनट के लिए ढाँक कर रख देना है। दस मिनट हो गए हैं। ये देखिए ये अच्छे से बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड कर रहे हैं। थोड़ा सा पानी इसके ऊपर शामिल करते हुए इसे मिक्स कर लेना है। एक पैन रख दिया है, उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और थोड़ी सी राई इसके ऊपर लगा लेते हैं। सफ़ेद तिल इसके ऊपर से लगा लेते हैं। थोड़ा सा कड़ी पत्ता, कड़ी लीव्स इसके ऊपर से लगाकर हमें दो चम्मच बैटर इसके ऊपर लगा लेना है और इसे ढक कर हमें तीन से चार मिनट के लिए पका कर ले लेना है। आप देख रहे हैं कि ये सारा ड्राई हो गया है, इसका मतलब है ये पक्के तैयार है। अब इसके ऊपर से थोड़ा ऑयल लगा लेंगे और ऑयल लगाकर अब इसे हम पलट लेते हैं। इस तरह से पलटाकर दोनों साइड से हमें इसे पका लेना है। अच्छे से पकने तक इसे हमें इसी तरह से रखना है। ये देखिए यहाँ पर ये तैयार हो गया है। अब इसे हम इसे ऐसे ही अलट पलट करते हुए सेक लेंगे और इसे हम निकाल लेते हैं।
अब मैं आपको और एक बनाकर बताती हूँ। ऑयल लगा लेना है, थोड़ा सा राई लगा लेंगे, थोड़ा सा तिल लगा लेंगे, वाइट तिल, और इसके ऊपर थोड़ा सा कड़ी लीव्स लगा लेते हैं, कड़ी पत्ता, और इसके ऊपर ये बैटर दो चम्मच डालना है और इस तरह से हमें इसे ढक कर तीन से चार मिनट पका कर ले लेना है। तीन से चार मिनट में ये तैयार हो जाता है। लो फ्लेम पे रख के हमें ये पकाना है। अब इसे हमें पलट लेना है एक साइड से हो जाने के बाद, और इसे फुल फ्लेम पे रख के हमें इसे दोनों साइड से इस तरह से सेक लेना है। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार हो गया है। तो अब इसे अलट पलट करते हुए हमें सेक लेना है। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता है। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं या बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकती है। बहुत ज़्यादा मज़ेदार नाश्ता बन के तैयार होता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए यहाँ पर सारे बनकर तैयार हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा मज़ेदार बने थे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब किए बिना ना जाएँ, एक लाइक ज़रूर करें। दुआ में याद रखिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।